नमस्काश आम साथ बजे आपके साथ मैं हूँ अनुया यादर सरकार ने डिजिटल पेइमेंट को बढ़ावा देने के लिए कई बड़े एलान किये और डेबिट क्रेडिट कार्ड ओनलाइन पेइमेंट करेंगे अगर आप तो बड़ी छूट आपको यहाँ पर मिलेगी ग्रेडिट डेबिट कार्ड से पेट्रोल डीजल खरीदने पर अब आपको 0.75% यानि कि पोने 1% की छूट मिलेगी जबकि टोल प्लाजा पर अगर आप डिजिटल पेइमेंट करते हैं तो आपको 10% की छूट मिलेगी यानि कि सौर पे अगर टोल लगता है तो 90 रुपे ही ओनलाइन जेनरल इंशॉरेंस खरीदने पर भी 10% और हेल्थ इंशॉरेंस खरीदने पर 8% की छूट अगर आप ओनलाइन रेल टिकेट खरीदते हैं तो 10 लाग का दुरगटना बीमा यानि कि आक्सिडेंट इंशॉरेंस आपको फ्री दिया जाएगा रेलवे के सबर्बन मासे के लिए ई-पेइमेंट पर 0.50% यानि कि आधा परसेंट की छूट आपको मिलेगी रेलवे की दूसरी सुमिदा अगर आप लेना चाहते हैं और ऑनलाइन ट्रांसाक्शन करते हैं तो 5% की छूट मिलेगी इसके अलावा डिजिटल पेइमेंट को पड़ावा देने के लिए सरकार ने 10,000 आबादी वाले गाउं में 2 POS मशीने यानि कि पॉइंट और सेल मशीन मुफ्त में देने का एलान कर दिया है सरकारी बैंकों के POS मशीनों का अधिक्तम किराया सिर्फ और सिर्फ 100 रुपए होगा इसके अलावा 2,000 रुपए तक की स अभी डिजिटल ट्रांजक्शन पर सर्विस चार्ज खत्म कर दिया गया है यानि कि 2,000 तक की पेमिंट आप अपने कार्ड से कीजिए डेबिट हो या क्रेडिट और आपको कोई सर्विस चार्ज नहीं देना होगा फिर चाहे आप शॉपिंग करते हैं या इस्ट्रों में खाना खाते हैं ब्यूटी पार्लर जाते हैं या फिर कोई और जो सुविधा है उसका लाब उठाते हैं 2,000 तक की पेमिंट है तो कोई सर्विस चार्ज आपको नहीं देना होगा तो कैशलेस ट्रांजक्शन की और बढ़ते हुए सरकार का एक बड़ा कदम और लोगों को इ इस तरह के ओफर्स यहां पर दिए गए हैं जो डिजिटल मोड से पेट्रोलियम प्रॉडट्स ऑईल और डीजल खरीदेगा उसको 0.75% का डिसकांट मिलेगा कि पब्लिक सेक्टर इंशॉरेंस कंपनी जो जेनरल इंशॉरेंस में है और लाइफ इंशॉरेंस में है जो लोग कस्टमर पोर्टल है उन कंपनीज का अगर वो डिरेक्टली कस्टमर पोर्टल से पलसी खरीते हैं और उसका प्रीमियम देते हैं ओनलाइन पेमिंट करते हैं अगर डिजिटल मोड से तो उनको 10% डिस्काउंट मिलेगा जेनरल इंशॉरेंस कंपनीज के केस में और 8% डिस्काउंट मिलेगा लाइफ इंशॉरेंस के केस में क्या है